हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Chhaya Tailor में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपको फोर डॉट और अस्तल कैसे हम ज्वाइंट करते हैं ब्लाउज पे ये बताएंगे और बेल्ट कैसे हम ज्वाइंट करेंगे। तो बिल्कुल डिटेल में आपको हम डॉट डालना यहाँ पे बताएंगे बहुत ही इजी तरीके से। तो वीडियो में ज़रूर बने रहिए और पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पे हम ये हमने ब्लाउज लिया हुआ है, यहाँ पे हमने डॉट के निशान निशान हमारे लगे हुए हैं। अब हम इसमें आपकी फोर डॉट डालना आपको बताएंगे। तो पहले ये हमारा अस्तर वाला ब्लाउज है, तो पहले हम अस्तर को ज्वाइंट कर लेंगे मेन फैब्रिक पर। तो हम अस्तर को मेन फैब्रिक पर कैसे ज्वाइंट करते हैं यहाँ पे आप देखिए अच्छी तरीके से और ज्वाइंट करना सीखिए। तो यहाँ पे हमने जो हमारा मेन फैब्रिक है वो हमने यहाँ पे आपको सीधा रखना है और अस्तर को आप कैसा भी रख सकते हैं। यहाँ पे अस्तर को हमने इसके ऊपर रख के और जो हमारे कॉर्नर पर बिल्कुल सिलाई लगाएंगे लगभग आधा इंच की, यहाँ से बिल्कुल नेक कपड़ा आप मत दबाइए यहाँ पे, कि अगर हम बहुत ही कम कपड़ा लेते हैं तो हमारा खींचने का भी डर होता है नीचे से। तो लगभग आधा इंच आप यहाँ पे कपड़ा लीजिए। अब हम क्या करेंगे, अस्तर को दूसरी तरफ करके अस्तर के ऊपर एक हम सिलाई लगाएंगे। अब हमने ये सिलाई लगा ली है उसके ऊपर। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर से एक हम सिलाई लगाएंगे बिल्कुल कॉर्नर से, जो हमारी बिल्कुल कॉर्नर पर लगेगी। तो हमने यहाँ पे सिलाई लगा ली है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे अस्तर ज्वाइंट करेंगे। जो हम पूरी जो हमारे पार्ट है उनको हम यहाँ पे सिलेंगे, बिल्कुल कॉर्नर से हमारी सिलाई होती है। तो यहाँ पे आप पिन भी अटैच कर सकते हैं। अगर आप बिल्कुल भी आपको ब्लाउज में अस्तर ज्वाइंट करना नहीं आता है तो यहाँ पे आप एक काम कर सकते हैं कि सुई में आप धागा लीजिए और साइड साइड पे आप यहाँ पे जो हम बोलते हैं सुर्रा भर सकते हैं। तो फिर हम बाद में इसकी सिलाई करके उनको आप निकाल दीजिए। तो यहाँ पे आपके जो ब्लाउज है ब्लाउज में बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा। तो यहाँ पे हम अब पूरे पे हम सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हम पूरा ज्वाइंट कर लेंगे।
और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा निकलेगा उसको हम यहाँ पे कट कर देंगे। जो यहाँ पे जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको यहाँ पे आप निकाल दीजिए, कट कर दीजिए। तो यहाँ पे हमारी जो हमारा बैक पार्ट है वो यहाँ पे हमारा जॉइंट हो गया है मेन फैब्रिक पर। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे आगे के पार्ट हैं जो हम फोर डॉट इसमें डालेंगे तो पहले हम वो जॉइंट करेंगे। तो कैसे हम जॉइंट करेंगे आप देखिए, जो हमारी प्लेटें हैं वो हमने यहाँ पे डार्क की हैं और दूसरा पार्ट उसी पे रख के हम इसको छाप लेंगे छाप लेंगे। और यहाँ पे आप देखिए हमारी आ गई है और हम यहाँ पे इसको डार्क कर लेंगे। और हम क्या करेंगे, पार्ट हमेशा आप आमने सामने रखिए, इससे कि हमारे गलत जॉइंट नहीं होते। अब हम क्या करेंगे, जो हमारा कपड़ा है वो बीच से जॉइंट था तो हमने यहाँ पे अलग कर दिया। तो आमने सामने रख के हमने कपड़े को, और जो ब्लाउज के पार्ट है वो भी आमने सामने रख के ऐसे ही आप यहाँ पे बिल्कुल सेट कर लीजिए। और यहाँ पे एक पार्ट में पिन लगा के हम अलग रख देंगे, जिससे कि हमारा इधर उधर ना हो। और इसको हम यहाँ पे पिन लगा के इसको ज्वाइंट करेंगे। अब इस पे हम पूरी जो हमारे साइड में है उसको हम यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे, बिल्कुल कॉर्नर से सिलाई लगाएंगे और ज्वाइंट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे। ऐसे ही आपको अटैच करना है। जो हमारा अस्तर वाला कपड़ा है उस पर ही आपको सिलाई लगा के और पूरे पे सिलाई हमारी लग गई है और एक्स्ट्रा कपड़ा हम यहाँ पे कट कर देंगे। दूसरा पार्ट भी ऐसे ही हम पूरे पे सिलाई लगा के और कट कर देंगे। और जो हमारी बेल्ट है उसको भी हम ऐसे ही ज्वाइंट कर लेंगे मेन फैब्रिक पर। तो हमारे जो ज्वाइंट हो गए हैं सारे पार्ट। यहाँ पे हम पीछे की डॉट डालेंगे तो डॉट का जो हमने निशान लगाया तो उसको हम डार्क करके दूसरी तरफ भी छाप लेंगे। यहाँ पे हम उसको डार्क कर लेंगे और लगभग आधा इंच की आप पीछे डॉट डालिए। अगर फ्रेंड्स ऐसे चलता है कि अगर हमारा साइज छोटा है, मतलब साइज छोटा मतलब तीस इंच है, बत्तीस इंच है, चौंतीस इंच है, तो हम कम लेते हैं। अगर हमारा थोड़ा बड़ा साइज अड़तीस, चालीस, बयालीस है तो हम डॉट वैसे ही ज़्यादा लेंगे। और अगर हमारा साइज छोटा होगा वैसे ही हम डॉट का भी कम लेंगे। तो पीछे की डॉट हमने डाल ली है लगभग आधा इंच की। अब हम आगे की डॉट डालेंगे तो पहले हम नीचे की डॉट डाल रहे हैं यहाँ पे एक इंच की, क्योंकि हमारा जो सीना है वो है यहाँ पे इकतालीस इंच। तो यहाँ पे एक इंच की हमने नीचे से डॉट डाली है।
और बाकी की डॉट हमें यहाँ पे पतली पतली डालनी है, ज़्यादा हम मोटी नहीं डालेंगे। लगभग आधा इंच से आप कम डालिए यहाँ पे। अगर आधा इंच आप डालना चाहते हैं तो आधा इंच भी आप डालिए, फिटिंग अच्छी आएगी। यहाँ पे निशान लगाइए और यहाँ से हम चलाएंगे, बिल्कुल यहाँ पे निकाल देंगे। ऐसे ही हमें डॉट डाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा बहुत अच्छा बनेगा। एक डॉट हमारी रह गई, ऐसे ही हमें वो भी डॉट डालनी है। ऊपर से लाते हुए नीचे की तरफ हमें निकालना है। तो यहाँ पे हमारी ये डॉट डल गई है। देखिए हमारा पफ अच्छा बना है। अब हम क्या करेंगे, जो हम बेल्ट है उसको भी हम यहाँ पे ज्वाइंट करके आपको दिखा रहे हैं। तो यहाँ पे हम ये हमारी बेल्ट है, इसको हम यहाँ पे ज्वाइंट कर लेंगे। तो इसको रख के नीचे से बिल्कुल आप कॉर्नर से मिला के लगभग आधा इंच का मार्जिन रख के इसको ज्वाइंट कर लीजिए। इसको हम ज्वाइंट कर लेंगे। अब हम के जो हमने बेल्ट ज्वाइंट की थी उसके ऊपर हम एक सिलाई लगाएंगे। अगर आपको सिलाई लगानी है, इससे फिनिशिंग हमारी अच्छी आ जाती है। तो यहाँ पे हमने ऊपर से एक सिलाई लगा दी है। अब हमारा जो दूसरा, ये तो हमने आगे का एक पार्ट तैयार कर कर लिया। ऐसे ही बिल्कुल सेम आपको दूसरा पार्ट यहाँ पे तैयार करना है। जो हमारे दो आमने सामने के पार्ट होते हैं, वो दूसरा पार्ट भी हमने यहाँ पे तैयार कर लिया है। अगर फ्रेंड्स आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और धन्यवाद।